हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे Cook with Riku के चैनल में। आज मैं pasta की रेसिपी बताने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने pasta लिया है जो सूजी का बना हुआ है, जो हेल्दी होता है, और एक पतीले में मैंने गर्म पानी बैठा के लिए कर दिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है। अब जो दो कप pasta लेंगे और इस गर्म पानी में हम उबालने के लिए रख देंगे। आप देख रहे हैं हमारी pasta अच्छे तरह से उबल रही है। पास्ते को बहुत ज़्यादा नहीं उबालेंगे, बहुत ज़्यादा उबला हुआ pasta अच्छा नहीं लगता है। pasta थोड़ी क्रंची ही अच्छी लगती है। अब हमारी, आप देख रहे हैं हमारी pasta अच्छे तरह से उबल गई है। अब हम एक ठंडे पानी से इसमें डाल के इसको स्ट्रेन कर लेंगे। अब pasta उबल गई, इसको मैंने स्ट्रेन भी कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब एक मैंने गाजर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, टमाटर भी काट लिया है और प्याज भी काट लिए हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार और भी सब्जियाँ इसमें मिला सकते हैं। अब एक कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है और इसमें प्याज को डालकर हम सुनहरा होने तक प्याज को भूनेंगे। आप देख रहे हैं प्याज हमारी लगभग भून गई है। अब हम इसमें गाजर भी डाल देंगे। गाजर और प्याज को अच्छी तरह से हम लोग इसको भूनेंगे। इसको तब तक भूनना है जब तक गाजर थोड़ी सी हल्की सी गल ना जाए। अब हमने जो pasta उबाल के रखा है उस, इस मिश्रण में उस pasta को हम डाल देंगे। देखिए हमारी गाजर और प्याज अच्छी तरह से मिल गई है। अब हम इस पास्ते को इस मिश्रण में डाल देंगे और इसको भी एक दो मिनट तक अच्छी तरह से भूनेंगे। थोड़ा-थोड़ा चलाते रह, चलाते हुए अच्छी तरह से इसको मिक्स करते रहेंगे। अब इस मिश्रण में हम थोड़ा सा आ, सॉस डालेंगे, tomato sauss डाल के इस मिश्रण को थोड़ा सा एक दो मिनट फिर से हम चलाएँगे। इस बीच हम इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। अब हम chilli flakes भी डाल देंगे। chilli flakes डालते हुए थोड़ा सा हिलाएँगे। Then थोड़ा सा हम इसमें origano भी डाल देंगे और फिर थोड़ा सा इस, इस मिश्रण को फिर से चलाएँगे। आप देख सकते हैं हमारी pasta लगभग लगभग तैयार है। अब हम इसको चीज़ के, चीज़ ग्रेट करके इसको ऊपर से सजाएँगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर मेरे ये रेसिपी आपको पसंद है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे।